जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है। अच्छा यार, मैंने ना पहले वीडियो एक बनाई थी बिग या स्मॉल सिटी, तो मैंने उसमें ज़्यादा प्रेफर किया था कि स्मॉल सिटी में आए। अब मैं उस पर आज बनाऊंगा कि उसकी रीज़न क्या है, ठीक है। और जो uk के बड़े बड़े सिटीज़ हैं जैसे लंदन है, Birmingham है, Manchester है और Glasgow हो गया, स्कॉटलैंड, तो इनकी सिचुएशन एज़ कंपेयर टू छोटे जो स्मॉल सिटीज़ हैं उन क्या है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो UK में जो सिनेरियो ना अभी चल रहा है वो तो वो चल रहा है कि पहले आएँ पहले पाएँ। जो बंदा पहले UK में एंटर हो गया, ठीक है, रश पड़ने से पहले उसे जॉब मिलना आसान है। जो लेट आ, आते हैं वो फिर रश पड़ जाता है और जो जितनी भी स्पेसिस हैं वेयर हाउसेज में, फैक्ट्रीज़ में और रेस्टोरेंट्स पे वो फिल हो जाती हैं। तो फिर जो बाद में लोग आते हैं, लेट आते हैं, उनके लिए तो वैसे ही मुश्किल हो जाता है ना। तो वो फिर वो वो लोग होते हैं जो कहते हैं कि हमें UK में जॉब नहीं मिलती, लेकिन उन्हें भी मिल जाती है, मिल जाती है, हर बंदे को मिल जाती है। लेकिन ये है कि किसी को आते साथ मिल जाती है, किसी को महीना लग जाता है, किसी को डेढ़ महीना भी लग जाता है, जिनकी बहुत ज़्यादा बैड लक हो। तो ये सिनेरियो है। अब अगर बात की जाए ना यार बड़े शहरों की, तो बड़े शहरों में आपको पता है कि लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं, लेकिन बड़े शहरों में रहने के नुकसानात भी होते हैं। अब आप पाकिस्तान से अगर सौ बंदा आ रहा है ना, तो सौ में से ना आपको नाइन्टी बंदे ये कहेंगे कि यार मैंने Birmingham, Manchester, Glasgow या लंदन में जाना है। माना कि वो बड़ा शहर है, लेकिन एक नाइन्टी परसेंट जो रेशो है ना या एट्टी परसेंट रेशो वो बड़े सिटीज़ की है। और जहाँ पे JOBS बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं वहाँ पे स्टूडेंट्स की रेशो बहुत कम है, जिसकी वजह से अब सिनेरियो ये क्रिएट हुआ हुआ है कि जो ऐसे बड़े बड़े सिटीज़ हैं ना, वहाँ पे जॉब मिलना अब मुश्किल है। वहाँ पे क्योंकि स्टूड उतनी JOBS नहीं रह गई जितने स्टूडेंट्स आ गए हैं। दूसरा वहाँ पे ACCOMODATION महंगी है और दूसरे ग्रोसरीज़ वगैरह भी बाज़ एरियाज़ में महंगी होती है, बाज़ में सस्ती होती है। तो बड़े शहरों का अब जो सिनेरियो है ना, मुझे लगता है ये ट्रेंड चेंज होना चाहिए, ठीक है। अब मैं भी एक बहुत छोटे सिटी में रह रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे भी JOBS हर बंदे को मिल गई हुई हैं। बहुत कोई एक आध बंदा होगा जो अभी हफ्ता दो हफ्ते पहले आया होगा यहाँ पे और उसे अभी जॉब नहीं मिली। बाकी जितने भी लोग आए थे ना, सबको एन आई की जॉब मिल गई है। हाँ, छोटे सिटीज़ में एक चीज़ होती है, यहाँ पे कैश इन हैंड का जो काम है ना, वो आपको ज़रा मुश्किल मिलता है।
उसकी भी दो रीज़न्स होती हैं। एक ये है कि भाई यहाँ पे ना जहाँ पे गोरों की कम्युनिटी ज़्यादा हो गई ना, अब लिंकन में मैं हूँ तो लिंकन में क्योंकि नाइन्टी परसेंट गोरे ही हैं, तो गोरे आपको कैश इन हैंड नहीं देंगे। और बाकी थोड़ी जो कम्युनिटी है वो एशियन है, एशियन फिर जो है ना ज़ाहिर है उनको एक टेक अवे है, एक या दो बंदे चाहिए और अप्लाई करने वाले बंदे पचास हैं, तो फिर वो कैश इन हैंड का मसला होता है। बड़े शहरों में कैश इन हैंड का मसला नहीं होता, लेकिन ये है कि जितना रश पड़ जाता है ना फिर वहाँ पे मसला होता है। अब हर बंदा, हर तीसरा बंदा, हर दूसरा बंदा ये कहता है कि मैंने लंदन में जाना है, मैंने Birmingham जाना है, Manchester जाना है, तो वहाँ के उसकी वजह से एक तो ACCOMODATION महंगी हो जाती है, दूसरा रश बढ़ने की वजह से JOBS नहीं मिलती। अब कुछ लोग मेरे दोस्त रह रहे हैं, उनको बहुत मुश्किल से जॉब मिली है, कैश इन हैंड की भी और एनआई की भी। यार वो कहते हैं कि यार उतनी JOBS नहीं है जितने यहाँ पे लोग रह रहे हैं। तो बंदा मेरे हिसाब से वो कामयाब है जो एक तो छोटी सिटी को टारगेट करें, दूसरा अपनी जहाँ पे उसकी यूनिवर्सिटी है ना उसको टारगेट करें। अगर आपकी यूनिवर्सिटी लंदन में है तो ज़रूर लंदन में रहें, लेकिन आपकी यूनिवर्सिटी अगर लंदन से बाहर है और वहाँ पे कोई छोटा सिटी या नॉर्मल सिटी आपको लगता है, आप उसे छोड़ के लंदन को प्रेफर करेंगे तो फिर फिर मुश्किल है। अगर आपको एक महीना भी जॉब नहीं न मिलेगी और आपका ट्रैवल एक्सपेंस में कोई दो तीन सौ चार सौ पाँच सौ जब निकलना है ना तो आपको पता चल जाना है। इसलिए कोशिश करें कोशिश करें कि अपनी यूनिवर्सिटी वाले एरिया में लाजमी रहें। वो छोटा सिटी है, बड़ा सिटी है, ये छोड़ें JOBS हैं या नहीं हैं, JOBS हर जगह होती है। जहाँ पे यूनिवर्सिटी है ना यार, वहाँ पे JOBS होती हैं, ठीक है। और बड़े सिटी की तरफ भाग भाग जाने को आप छोड़ दें, छोटे की तरफ मूव हों। जो लोग छोटे सिटीज़ में रह रहे हैं वो ज़्यादा खुशहाल हैं, ठीक है। तो बड़े सी सिटीज़ की अब सिचुएशन वो नहीं रही जो पहले लगता था। अब बहुत ज़्यादा मुश्किलात आती हैं स्टूडेंट्स को ACCOMODATION की वजह से भी और JOBS की वजह से भी। अब जो लग जाते हैं वो तो ज़ाहिर है वो तो प्रेफर करेंगे कि यार मैं रहूँ, लेकिन जो नहीं लगेगा उसके दो तो तीन महीने फिर लगने नहीं है। तो इस चीज़ को समझें। बाकी ख्याल रखें अपना, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें।